बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं हसान फरीद, आपका फिजिक्स टीचर। आज हम चैप्टर नंबर टू के बकिया न्यूमेरिकल्स करेंगे, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। numerical 2.8 की स्टेटमेंट आप लोगों के सामने लिखी है। कहते हैं find the work done when the point of application of force moves in a straight line from point this to point this. सबसे पहले हम देखते हैं कि गिवन डाटा क्या है। सबसे पहले हमें तो एक फोर्स दी हुई है, वो फोर्स मैं यहां पर लिख देता हूं। तो फोर्स है three I hat plus two J hat. दूसरी चीज जो हमें दी हुई है वो दो पॉइंट्स हैं। आपको पता है जब भी हमें इस चैप्टर में पॉइंट्स दिए होंगे हम उनके पोजीशन वेक्टर्स लिखेंगे। तो ये पॉइंट वन है, इसको मैं आर वन इसका पोजीशन वेक्टर दे देता हूं, और पोजीशन वेक्टर क्या बनेगा, जो टू है उसके साथ आई हैट लगाऊंगा, और जो नेक्स्ट टर्म है वो माइनस वन है तो उसके साथ जे हैट लगाऊंगा, तो माइनस वन जे हैट बनेगा, लेकिन माइनस जे हैट लिख देता हूं। जो दूसरा पॉइंट है इसी तरह मैं दूसरे पॉइंट का भी पोजीशन वेक्टर लिखूंगा, कोऑर्डिनेट्स की बजाय मैं सिक्स के साथ आई हैट लिखूंगा, फिर प्लस का साइन दूंगा और फिर फोर के साथ जे हैट लिखूंगा। तो ये है हमारे पास पोजीशन वेक्टर से आगे। फाइंड आउट क्या करना है, जैसे कि बता रहा है फाइंड द वर्क डन, तो हमें फाइंड आउट करना है वर्क। अगर आपको याद हो वर्क जो है वो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का डॉट प्रोडक्ट है। अगर आप इस इक्वेशन में फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू पुट कर दें तो डेफिनेटली आपके पास वर्क आ जाएगा। गिवन डाटा में फोर्स तो है लेकिन डिस्प्लेसमेंट नहीं है। जब दो पोजीशन वेक्टर्स हो तो आपको याद होगा डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालते हैं। डिस्प्लेसमेंट होता है R two minus R one. अब are to हमारे पास है six I plus four J, इसमें से हमने माइनस करना है आर वन को, और वो कितना है two I hat minus J hat. जब हम इनको माइनस करेंगे तो देखते हैं six I plus four J, brackets खोलेंगे जी, ये माइनस अंदर वाले साइन चेंज कर देगा तो टू आई के साथ माइनस टू आई हैट आ जाएगा, और माइनस जे का साइन चेंज होगा तो प्लस जे हो जाएगा। अगली बात आपको मालूम है कि आई को आई के साथ सॉल्व करना है और जे को जे के साथ सॉल्व करना है, तो six I minus two I कितना आ जाएगा, six I minus two I four I hat, four J और प्लस जे तो फाइव जे आ जाएगा। तो ये आ जाएगा हमारे पास डिस्प्लेसमेंट आ गया। अब हमें चाहिए वर्क, जैसे कि मैंने आपको बताया work is the dot product of force and displacement. Force का वेक्टर ऑलरेडी हमारे पास था, कितना था, three I plus two J. इसके साथ हमने डॉट लेना है डिस्प्लेसमेंट के वेक्टर का, और डिस्प्लेसमेंट का वेक्टर क्या है, four I hat plus five J hat.
अब डॉट का आपको मालूम है, डॉट कैसे लेते हैं, आई को आई से, जे को जे से और के को के से आपने मल्टीप्लाई कर देना है। तो जरा देखिए जी, 3 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 3 4 ज़ा 12, आई भी आई से मल्टीप्लाई करेंगे लेकिन आई डॉट आई 1 होता है, हम लोगों ने पढ़ा था। फिर 2 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे, 2 5 ज़ा 10 और जे डॉट जे, तो हमारे पास आंसर कितना आया, जे डॉट जे 1 होता है, हमारे पास आंसर कितना आया जी 22। लेकिन आप देख रहे हैं कि उसने हमें ये नहीं बताया कि फोर्स न्यूटन्स में है और डिस्टेंस मीटर्स में है, तो मैं ये नहीं कह सकता कि ये जो वर्क आया ये जाउल्स में ही होगा। तो मैं लिखूंगा कि वर्क 22 तो है बट आई डोंट नो कि इसका यूनिट क्या है, तो मैं लिखूंगा वर्क इज 22 यूनिट्स। आइए जरा देखते हैं नेक्स्ट numerical. तो numerical 2.9 जरा देखते हैं जी, शो दैट 3 वेक्टर्स, ये तीन वेक्टर्स हैं, तो पहले तो मैं तीन वेक्टर्स लिख देता हूं गिवन डाटा में। एक है i plus J plus K, दूसरा वेक्टर है two I minus three J plus K, और तीसरा वेक्टर है जी हमारे पास four I plus J minus five K. Proof क्या करना है, दे आर म्यूचुअली परपेंडिकुलर। तो फाइंड आउट क्या करना है कि परपेंडिकुलर है। अब हमारे पास क्या क्राइटेरिया है वेक्टर्स की परपेंडिकुलर होने को जज करने के लिए, तो हमारे पास क्राइटेरिया ये है कि अगर दो वेक्टर्स का डॉट जीरो आ जाए, डॉट प्रोडक्ट जीरो आ जाए, तो इसका मतलब वो आपस में परपेंडिकुलर होते हैं। तो आइए जरा देखते हैं। फाइंड में फिर मैं क्या लिखूंगा कि मुझे इन तीनों को परपेंडिकुलर प्रूव करना है, यानी कि मुझे ए डॉट बी जीरो प्रूव करना है, बी डॉट सी भी जीरो प्रूव करना है और सी डॉट ए भी जीरो प्रूव करना है। अगर मैंने ये तीनों बातें प्रूव कर दी तो इसका मतलब है कि तीनों वेक्टर्स एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। तो आए सबसे पहले ए और बी का डॉट लेते हैं। जैसे कि आपको मालूम है डॉट लेना बहुत सिंपल है, तो ए और बी का डॉट, वेक्टर ए क्या है जी, I plus J plus K, और वेक्टर बी क्या है जी, two I minus three J plus K. अब इनका डॉट लेते हैं, डॉट में आई को आई से, जे को जे से और के को के से मल्टीप्लाई करना है। सो आई यहां 1 है, यहां 2 है, 1 2 से 2, फिर प्लस माइनस माइनस और 1 3 जा 3, देन प्लस और इंटू प्लस प्लस, और यहां भी 1 है के के साथ, यहां भी 1 है के के साथ, तो 1 इंटू 1 1 आ जाएगा। आप देख रहे हैं इनका आंसर कट के 0 आ जाएगा। इसका मतलब ये तो कंफर्म हो गया कि ए और बी एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। Now let's talk about B and C. उसके लिए भी हम सेम चेक अप्लाई करेंगे और बी और सी का डॉट लेंगे। बी क्या है जी हमारे पास, two I minus three J plus K, और सी वेक्टर क्या है जी, four I hat plus J minus five K hat. अब जरा आई को आई से मल्टीप्लाई कर दीजिए, टू फोर जा एट, माइनस थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री आएगा। यहाँ के के साथ वन है, यहाँ के के साथ माइनस फाइव है, तो वन इंटू माइनस फाइव भी माइनस फाइव होता है। ये आ जाएगा एट और ये माइनस थ्री और माइनस फाइव मिलकर माइनस एट हो जाएगा और एट माइनस एट जीरो। तो जी यहाँ से ये भी पता चल गया कि बी और सी भी आपस में परपेंडिकुलर है, तो ए बी के परपेंडिकुलर प्रूव हो गया, बी सी के परपेंडिकुलर हो गया। रह गई ये बात कि सी और ए आपस में परपेंडिकुलर है या नहीं, उसके लिए हम सी और ए का डॉट ले लेंगे। ए और सी का डॉट ले लें या सी और ए का ले लें, इट डजंट मैटर, क्योंकि हमें मालूम है डॉट प्रोडक्ट तो कॉम्यूटेटिव होता है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो हमारे पास डॉट लेते हैं जी, A vector I plus J plus K. अब जरा देखते हैं, आई को आई से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर वन जा फोर, देन यहां भी वन है जे के साथ, यहां भी वन है, तो वन वन जा one, then we have minus five और यहां के के साथ वन है तो माइनस फाइव को के के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव आएगा, फोर प्लस वन फाइव और फाइव माइनस फाइव जीरो। और यहां से हमने बड़ी आसानी से प्रूव कर दिया कि रिजल्ट क्या हुआ कि hence vector A, vector B and vector C are perpendicular to each other. तो डॉट प्रोडक्ट इस लिहाज से बड़ा जबरदस्त है क्योंकि जब भी आपने चेक करना हो, प्रूव करना हो कि दो वेक्टर्स आपस में परपेंडिकुलर हैं या नहीं, तो डॉट प्रोडक्ट से बेहतर कोई चीज नहीं है। आइए जरा देखते हैं नेक्स्ट numerical 2.10। गिवन डाटा आप देख रहे हैं जी, एक वेक्टर दिया हुआ है ए, दूसरी और उसके बाद एक और वेक्टर बी दिया हुआ है। तो सबसे पहले तो मैं इनको गिवन डाटा में लिख लेता हूं एज इट इज। अब एक बात नोट करें, थ्री आई के बाद माइनस फोर के है, लेकिन मैं कंफ्यूजन से बचने के लिए, क्योंकि जे है ही नहीं तो मेरे से गलती ना हो जाए, मैं क्यों ना जीरो जे लिख लूं। देखा आप लोगों ने, तो यहां दरमियान में जे मिसिंग है तो मैं जीरो जे लिख लेता हूं और फिर माइनस फोर के लिखूंगा। इससे ना लिखे फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन गलती के चांस कम हो जाते हैं। Find projection of A on B, A की बी पर प्रोजेक्शन। अगर मेरे पास ये वेक्टर ए है और ये है वेक्टर बी, तो ए की प्रोजेक्शन बी पर मैंने आपको याद है बताया था शेडो, तो अगर ऊपर से रोशनी पड़े तो इतना हिस्सा जो है वो शेडो होगा बी के ऊपर, ये होगा ए कॉस थीटा और यही उसकी प्रोजेक्शन है। यानी कि हमें फाइंड आउट क्या करना है, ए की प्रोजेक्शन यानी कि ए कॉस थीटा यानी कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। अब हमें मालूम है कि ए कॉस थीटा वाला ये सारा कॉन्सेप्ट जो है वो फार्मूला था A dot B is equal to A B cos theta dot product का। हमें क्या फाइंड आउट करना है, ए कॉस थीटा, ए और कॉस थीटा को इधर रखूंगा तो बी उधर जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो फिर ए कॉस थीटा किसके बराबर आएगा, ए डॉट बी वही रहेगा और ये बी का मैग्नीट्यूड उधर जाकर डिवाइड होगा। मैग्नीट्यूड के लिए मैं जरा आसानी रहे, मैं बी का मैग्नीट्यूड के लिए सिंबल डाल देता हूँ, ठीक है जी। अब इस इक्वेशन में अगर मैं ये वैल्यूज पुट कर दूं तो डेफिनेटली मेरे पास ए कॉस थीटा यानी कि प्रोजेक्शन आ जाएगी, लेकिन ये वैल्यूज मेरे पास है नहीं। तो पहले तो मैं ए डॉट बी निकालता हूँ। दो वेक्टर्स दिए मैं, इनका डॉट निकालना बहुत आसान है जी। इन दोनों वेक्टर्स का dot A dot B find out करते हैं। तो A dot B find out करते हैं, उसके लिए हम ए लेंगे एज इट इज, तो I minus two J plus three K dot B which is three I plus zero J minus four K. इनका डॉट लेते हैं जी, आई को आई से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन थ्री ज़ा थ्री माइनस, अच्छा जे को जे से मल्टीप्लाई, यहाँ जे जीरो है तो जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो जीरो हो जाएगा, और बाकी रह गया के, यहाँ माइनस फोर है और यहाँ थ्री है, थ्री को माइनस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस ट्वेल्व आएगा। इसको सॉल्व करेंगे, ये आ गया मेरे पास माइनस नाइन, तो ए डॉट बी तो मेरे पास आ गया जी, ठीक हो गया। अब ए डॉट बी तो निकाल लिया, अब मैंने क्या निकालना है, बी का मैग्नीट्यूड। किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड तो हम बहुत न्यूमेरिकल्स में निकाल चुके हैं, तो इस बी का मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे जी, हमें मालूम है पहले कंपोनेंट का स्क्वायर प्लस दूसरे कंपोनेंट यानी वाई कंपोनेंट का स्क्वायर प्लस तीसरे कंपोनेंट यानी कि जेड कंपोनेंट का स्क्वायर। अब जरा देखते हैं एक्स कंपोनेंट कितना है इसका, थ्री है, वाई कंपोनेंट कितना है ही नहीं जीरो, और जेड कंपोनेंट कितना है माइनस फोर। आप इसको सॉल्व करेंगे, थ्री का स्क्वायर कितना आएगा नाइन, माइनस फोर का स्क्वायर पॉजिटिव ही आएगा लेकिन फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है, नाइन प्लस सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव, और हमें मालूम है कि ट्वेंटी फाइव का अंडर रूट होता है फाइव। लो जी, अब ये सारी वैल्यूज पुट करता हूं इक्वेशन नंबर वन में। इक्वेशन नंबर वन क्या थी जी, इक्वेशन नंबर वन थी कि A cos theta is equal to A dot B, और ए डॉट बी का आंसर मैंने निकाला कितना minus nine divided by B का मैग्नीट्यूड, और बी का मैग्नीट्यूड भी मैंने निकाला कितना फाइव। तो इसका मतलब ए कॉस थीटा, जिसको दूसरा नाम क्या देंगे, प्रोजेक्शन ऑफ वेक्टर ए, कितना आया minus nine over five. So this is how can how you can find the projection of any vector. अब जरा डिस्कस करते हैं नेक्स्ट न्यूमेरिकल। तो स्टूडेंट देखते हैं 2.11 की statement, vectors A and B are four units north. ये देखिए जी, यहाँ नॉर्थ साउथ का जिक्र आ रहा है, आप लोग मैप्स को थोड़ा बहुत अंडरस्टैंड करते हैं। ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। तो वेक्टर ए जो है वो कहाँ है, फोर यूनिट्स नॉर्थ में है, ठीक है। वेक्टर ए है फोर यूनिट्स नॉर्थ, वेक्टर बी है 3 यूनिट्स वेस्ट, 3 यूनिट्स वेस्ट, और वेक्टर सी है 8 यूनिट्स ईस्ट। और हमें ये तीन चीजें फाइंड आउट करनी है, A cross B, A cross C और बी क्रॉस सी। मैं इनमें एक पार्ट खुद करूंगा, बाकी दो पार्ट आप लोग करेंगे बिल्कुल सिमिलर मेथड से। तो मैं ए क्रॉस बी फाइंड आउट करूंगा। तो अब जरा देखिए जी ए क्रॉस बी कैसे करेंगे। सबसे पहले ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड निकाल लेता हूं मैं। तो ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड क्या होगा, ए बी साइन थीटा। इसमें एन हैट नहीं आएगा क्योंकि मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं। ए का मैग्नीट्यूड कितना है, 4, बी का मैग्नीट्यूड कितना है, 3, और बाकी आएगा एंगल का साइन। ए और बी एक नॉर्थ में एक वेस्ट में, नॉर्थ और वेस्ट के दरमियान एंगल क्या बन रहा है, 90, तो साइन 90 आएगा जो कि 1 होता है, तो इसका आंसर आ गया 12। तो हमारे पास ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड तो 12 आ गया, बट क्वेश्चन ये है कि ए क्रॉस बी की डायरेक्शन कहां को होगी। तो इसको जरा ध्यान से सुनना है। आपको मालूम है डायरेक्शन के लिए ए क्रॉस बी की डायरेक्शन राइट हैंड रूल से निकाली जा सकती है। तो जरा देखते हैं, राइट हैंड रूल अप्लाई करते हैं। लेकिन एक बात मैं आपको पहले बता दूं, हमारे पास इस तरह से व्हाइट बोर्ड के ऊपर मैंने नॉर्थ, साउथ, वेस्ट और ईस्ट बनाया, लेकिन रियलिटी में जब आप देखेंगे, जैसे किसी नक्शे के ऊपर अगर नॉर्थ ईस्ट रखा हुआ है तो नक्शा तो आपने मेज पर रखा होगा और आप उस मेज पर रखकर उस नक्शे को पढ़ेंगे। यानी कि जब मैं बुक में नॉर्थ बनाऊंगा तो नॉर्थ आप ऊपर बनाएंगे क्योंकि कोई चारा नहीं है। लेकिन जब हम वेस्ट से नॉर्थ देखते हैं तो ये एक्चुअली ऊपर नहीं है, नॉर्थ होता है आपके सामने। तो अगर इस सिचुएशन में देखें ए और बी, ए क्रॉस बी लेना है तो आपको राइट हैंड में ए से बी की तरफ जाना है। ए क्या है, नॉर्थ, और बी क्या है, वेस्ट, यानी कि आपको नॉर्थ से वेस्ट की तरफ जाना है, राइट हैंड को रोटेट करना है। लेकिन आप इसको यूं इमेजिन करें कि आपने नॉर्थ से वेस्ट की तरफ जाना है, मगर नॉर्थ तो आगे होता है, तो ये जो अंगूठे की डायरेक्शन है ये एक्चुअली क्या आएगी, अपवर्ड आएगी। तो ये राइट हैंड रूल लगाते हुए आप लोगों ने जरा ध्यान रखना है इस चीज का। तो हमारे पास राइट हैंड रूल से डायरेक्शन कहां है, वर्टिकली अपवर्ड। तो ए क्रॉस बी इतने मैग्नीट्यूड का है और इस डायरेक्शन में, तो हमारा फाइनल आंसर फिर क्या हुआ कि हमारा ए क्रॉस बी बराबर आया 12 यूनिट्स, और किस डायरेक्शन में? वर्टिकली अपवर्ड। आइए जरा देखते हैं next question. So 2.12, the torque about a given point is given by R cross F. वैसे हमें मालूम है टॉर्क का फॉर्मूला, लेकिन उसने फिर भी बता दिया। कंसीडर अ फोर्स, कह रहा है इस फोर्स को जरा इमेजिन करें, इस फोर्स को मैं गिवन डाटा में लिख लेता हूं। फोर्स है minus three I hat plus J hat plus five K hat newton acting on a point. ये पॉइंट है, ये आपका पोजीशन वेक्टर है, seven I hat plus three J hat plus K hat. Find out क्या करना है, व्हाट इज द टॉर्क। तो टॉर्क हमें फाइंड आउट करना है, और टॉर्क उसने बताया कितना होता है, आर क्रॉस एफ होता है, और ये हमें फाइंड आउट करना है। अब जरा देखिए, सिंपल आपने करना क्या है, दो वेक्टर्स का क्रॉस लेना है। तो जरा देखिए आर और एफ का क्रॉस। एक बात याद रखिएगा, क्रॉस प्रोडक्ट कॉम्यूटेटिव नहीं होता। तो आप क्रॉस प्रोडक्ट में अगर जगह चेंज कर दें, एक वेक्टर को पहले लिख दें, एक को बाद में लिख दें, तो ये मिस्टेक होगी। तो इसको आप लोगों ने यहां पर नहीं करना। डॉट में ऐसा चल जाता है, ए डॉट बी और बी डॉट ए एक ही बात है, लेकिन आर क्रॉस एफ और एफ क्रॉस आर एक चीज नहीं है। तो आपने पहले आर लिखना है। अब मैंने आपको बताया था डिटर्मिनेंट मेथड, वैसे इसको और तरह से भी सॉल्व किया जा सकता है, लेकिन डिटर्मिनेंट मेथड जो है उसमें हम लोगों ने क्या किया था कि आपने ऊपर आई, जे और के लिख देना। जो पहला वेक्टर है यहां पर उसके आई, जे और के के कंपोनेंट्स आपने लिखने पहले। तो आर का आई सेवन है, जे थ्री है तो जे के नीचे थ्री, और के के साथ वन है तो आपने के के साथ वन लिख देना। और फोर्स का दूसरा वेक्टर यहां पर है तो फोर्स का आपने सारे कंपोनेंट्स नीचे लिखने। तो फोर्स कितना है जी, आई के साथ माइनस थ्री है, जे के साथ कुछ भी नहीं यानी कि वन है, और के के साथ फाइव है। अब आप सिंपल इस डिटर्मिनेंट मेथड से इसको सॉल्व कर लें और तो यही आपके पास आंसर आ जाएगा। तो जरा इसको सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करने का तरीका मैंने आपको बताया था कि आपने सबसे पहले इसको सेलेक्ट करना है, और जब इसको सेलेक्ट करना है तो आपने इसकी रो और इसके कॉलम को भूल जाना है, यानी कि ये चीज भूल जाए आप। बाकी आपके पास ये रह गया टू बाय टू का मैट्रिक्स। आप इसको सॉल्व कर लें तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन हो जाएगा, माइनस, इसको इससे मल्टीप्लाई करें, वन वन जा वन। उसके बाद आपने नेगेटिव साइन चूज करना है और फिर आपने सिलेक्ट कर लेना है नेक्स्ट जे हैट को। तो अब आपने जे हैट सेलेक्ट कर लिया तो आपने जे हैट को एज इट इज लिख देना। अब जे हैट को सिलेक्ट करने के बाद आपने जे हैट की रो और जे हैट का कॉलम आपने भुला देना, बाकी आपके पास ये चार वैल्यूज रह गई, इनका क्रॉस करें जी, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव और फिर फॉर्मूले का नेगेटिव और वन को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री। अब जब मैं इधर लिखूंगा माइनस थ्री तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो मैं इसको इसी स्टेप में प्लस कर देता हूं, तो ये आ जाएगा थर्टी फाइव प्लस थ्री। फिर हम सेलेक्ट करेंगे लास्ट के हैट को, और जब के हैट को सिलेक्ट करेंगे तो के हैट की रो और के हैट का कॉलम, यानी कि ये रो और ये कॉलम तो गया, अब ये चार चीजें रह गई मेरे पास, तो इनको मल्टीप्लाई करें। तो सबसे पहले तो के हैट सेलेक्ट किया, अब ये आ जाएगा सेवन वन जा सेवन, फिर फॉर्मूले का नेगेटिव, और थ्री थ्री जा नाइन, माइनस नाइन, और वो माइनस माइनस जब मैं इधर लिखूंगा तो वो क्या हो जाएगा जी, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो मैं इसी स्टेप में इसको प्लस नाइन कर देता हूं, तो ये आ जाएगा हमारे पास fifteen minus one fourteen I hat, then thirty five plus three thirty eight J hat, and then seven plus nine sixteen K hat. और फोर्स थी न्यूटन्स में, डिस्टेंस था मीटर्स में, तो फिर हमारे पास इसका यूनिट, क्योंकि दोनों का क्रॉस लिया, हमारे पास इसका यूनिट आएगा न्यूटन मीटर्स। तो ये है हमारे पास numerical 2.12। आइए अब जरा देखते हैं 2.13। तो सबसे पहले वो कहता है कि line of action of forces, force दी हुई है आई माइनस टू जे, मैं इसको आई माइनस टू जे तो लिखूंगा लेकिन साथ के नहीं है, लेकिन मैं लिख देता हूं जीरो के ताकि कंफ्यूजन ना हो। Passes through the point whose position vector, ये पोजीशन वेक्टर दिया हुआ है जी, तो पोजीशन वेक्टर भी लिख देता हूं, कितना है minus J plus K. Again I zero है तो मैं उसको मेंशन करूंगा ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। फाइंड आउट क्या करना है, दो पार्ट हैं, एक मैं करूंगा दूसरा आप करेंगे, दोनों में टॉर्क फाइंड आउट करना है। मोमेंट ऑफ फोर्स याद है, मोमेंट ऑफ फोर्स टॉर्क का दूसरा नाम है, तो हम लोगों को फाइंड आउट करना है टॉर्क, और वो हमें मालूम है कि किसके बराबर होता है, वो आर और एफ का क्रॉस प्रोडक्ट होता है। और क्रॉस प्रोडक्ट मैंने अभी आपको पिछली एग्जांपल में भी, पिछले numerical में भी करवा, करवाया भी, जरा देखिए जी। तो torque is equal to R cross F.
सो अगेन आर पहले है, ऊपर लिखेंगे I then J then K. फिर पहला आर वेक्टर है तो उसके कंपोनेंट्स लिखेंगे, आई तो जीरो है, देन जे के साथ माइनस वन है और के के साथ वन है। और फिर हम एफ के साथ एफ के कंपोनेंट्स लिखेंगे और एफ के कंपोनेंट्स क्या हैं, आई के साथ कुछ भी नहीं यानी कि वन है, जे के साथ माइनस टू है और के के साथ जीरो है। आइए जरा इसको सॉल्व करें। सबसे पहले तो हमारे पास हम आई हैट को सिलेक्ट करते हैं। जब मैंने इसको सिलेक्ट किया तो इसकी रो और इसका कॉलम भूल जाएंगे और बाकी हमारे पास ये चार चीजें रह जाएंगी। इनको मल्टीप्लाई करें, वन माइनस वन जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो वो तो वैसे ही जीरो हो जाएगा, फिर फार्मूले का नेगेटिव आएगा और वन माइनस टू माइनस टू आएगा, और जब मैं इधर माइनस टू पुट करूंगा तो वो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। मैं इसी स्टेप में उसको प्लस कर देता हूं, तो ये आ गया आई हैट के साथ। उसके बाद मैं जे हैट जब सेलेक्ट करूंगा तो मैं नेगेटिव साइन लेकर आऊंगा, तो नेगेटिव साइन के साथ जे हैट सेलेक्ट किया। अब जे को हम लोगों ने भूल जाना है, जे की रो को, जे की रो को और जे के कॉलम को, तो हमारे पास एक दो तीन चार चीजें रह जाएंगी। जीरो को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो ही आएगा, फिर फार्मूले का नेगेटिव और वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आ जाएगा। और फिर हमने सिलेक्ट करना है के को, जब के को सिलेक्ट करेंगे के की रो और के का कॉलम भूल जाएंगे, ये चार चीजें रह जाएंगी। जीरो को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस टू से वो जीरो हो जाएगा, और फिर हमारे पास साइन आएगा नेगेटिव का, और फिर one into minus one minus one आ जाएगा तो वो प्लस वन हो जाएगा मल्टीप्लाई करके। तो इसको आप सॉल्व कर लें, यही आपका फाइनल आंसर आएगा। तो जीरो प्लस टू टू और इंटू आई हैट, सो ये बन जाएगा two I hat. Then minus one को माइनस जे से मल्टीप्लाई करूंगा तो प्लस जे हैट आ जाएगा, और देन के वन से मल्टीप्लाई होगा तो के हैट रहेगा, और यही हमारा टॉर्क होगा। जबकि इसका दूसरा पार्ट जो है वो आप लोग खुद करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट numerical. तो स्टूडेंट्स देखते हैं जरा स्टेटमेंट 2.14 numerical की। Magnitude of dot and cross product are this and this. तो डॉट प्रोडक्ट का मैग्नीट्यूड सिक्स अंडर रूट थ्री है और क्रॉस प्रोडक्ट का मैग्नीट्यूड, क्योंकि अगर क्रॉस प्रोडक्ट का आंसर वेक्टर आता है इसलिए मैं मैग्नीट्यूड का निशान डालूं, सिंबल डालूंगा, तो हमारे पास ये इसका आंसर हो गया सिक्स। फाइंड क्या करना है, find the angle between them, तो थीटा उन दोनों के दरमियान एंगल। अच्छा ये बड़ा सिंपल है जी, हमें मालूम है ए डॉट बी किसके बराबर है, ए बी कॉस थीटा, और ए क्रॉस बी किसके बराबर है, उसका मैग्नीट्यूड किसके बराबर है, ए बी साइन थीटा। इसे मैं इक्वेशन वन कह देता हूं और इसे मैं इक्वेशन टू कह देता हूं, और मैं यहां कहूंगा डिवाइडिंग Equation 1 by 2। तो मैं इक्वेशन 1 से इक्वेशन 2 को डिवाइड कर रहा हूँ, तो जरा देखें left hand side left hand side से डिवाइड होगी, तो A dot B divided by यही ए क्रॉस बी आ जाएगा। Right hand side right hand side से डिवाइड होगी, तो A B cos theta divide by A B sine theta. अब जरा तवज्जो कीजिए, सबसे पहले तो ए बी ए बी से कैंसिल हो गया, ए डॉट बी का आंसर कितना है वो उसने बताया six under root three divide by A cross B कितना है वो 6 है। यहां क्या बच गया, यहां आ गया cos theta over sine theta. जरा इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं, ये तो कट गया। अब हमारे पास इधर है गया अंडर रूट थ्री, यहाँ cos theta over sine theta, cos theta over sine theta का अगर मैं रिवर्स कर दूं तो ये बन जाएगा sine theta over cos theta. तो फिर यहां पर भी हमें इसको उल्टाना पड़ेगा, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर न्यूमरेटर बनेगा, तो अंडर रूट थ्री नीचे आ जाएगा, तो ये बन जाएगा 1 over under root three. Now what is sine theta over cos theta, tan theta. तो हमारे पास tan थीटा किसके बराबर आया, 1 ओवर अंडर रूट थ्री। यहां से हम थीटा बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं, tan उधर जाकर इनवर्स होगा 1 ओवर अंडर रूट थ्री का, और जब इसका फाइनल आंसर निकालेंगे तो ये आ जाएगा जी 30 डिग्रीज। तो बड़ी ही आसानी से आप दोनों वेक्टर्स के दरमियान एंगल फाइंड आउट कर सकते हैं। आइए जरा देखते हैं आज का लास्ट numerical 2.15। A load of 10 newton, weight दिया हुआ है 10 newton, is suspended from a cloth line, एक रस्सी से लटका दिया गया है वेट, और दिस डिस्टॉर्ट्स द लाइन, और रस्सी जो है उसकी शेप चेंज हो गया है, that it makes an angle of 15 degree from horizontal edge each end, दोनों तरफ वो 15 डिग्री जो है वो एंगल बना रही है। What is the tension in the cloth line, तो एंगल उसने दे दिया 15 डिग्री, और वो कहता है कि फाइंड क्या करना है, टेंशन, स्ट्रिंग में टेंशन कितनी है, यानी कि टी। इस वक्त ये बॉडी जो है इक्विलिब्रियम में तो है, तो हम कहेंगे कि इन इक्विलिब्रियम हमें मालूम है कि वर्टिकल फोर्सेस का सम क्या होता है, जीरो, हॉरिजॉन्टल का भी जीरो होता है, लेकिन यहां मेरा जो ज्यादा कंसर्न है वो वर्टिकल के साथ है। जरा तवज्जो कीजिए, ये टेंशन के दो कंपोनेंट्स बनाए जा सकते हैं ऐसे, ये टेंशन है अगर, तो ये टेंशन, ये एंगल थीटा 15, तो ये भी 15 होगा। देख रहे हैं आप लोग, ये एंगल बराबर होते हैं। तो अगर ये हमारे पास टी है तो ये कंपोनेंट होगा टी कॉस थीटा, और टेंशन के ये कंपोनेंट होगा टी साइन थीटा। इसी तरह ये जो टेंशन है इसके भी दो कंपोनेंट्स बनाए जा सकते हैं, वर्टिकल कंपोनेंट्स, रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स। ये अब हमारे पास ये टी है तो ये टी का टी कॉस थीटा होगा और ये जो अपवर्ड है ये टी साइन थीटा होगा। अब नोट करने वाली बात यह है कि टी कॉस थीटा इधर को है, ये टी कॉस थीटा इधर को है, ये तो सीधा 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 कैंसिल कर रहे हैं। लेकिन वर्टिकल में फोर्सेस, आपको पता है अपवर्ड फोर्सेस को हम पॉजिटिव लेते हैं। एक upward forces T sine theta, दूसरी upward force T sine theta. तो वर्टिकल फोर्स में एक टी साइन थीटा आ गया, दूसरा भी टी साइन थीटा आ गया, और वाई एक्सिस में एक और फोर्स है जो डाउनवर्ड है और वो उसका वेट है, उसको हम नेगेटिव लेंगे क्योंकि डाउनवर्ड फोर्स को नेगेटिव लेते हैं, और हमें पता है कि सारी फोर्सेस का जो सम है वो जीरो आ रहा है। तो अब हम T sine theta plus T sine theta, ये तो हो जाएगा टू टी साइन थीटा, और ये माइनस डब्ल्यू उधर जाकर क्या हो जाएगा, प्लस डब्ल्यू। यहां से हमें फाइंड आउट क्या करना है, टेंशन। तो टी किसके बराबर आएगा, डब्ल्यू ओवर टू, और साइन थीटा भी उधर जाकर डिवाइड हो जाएगा। अब आपने W की जगह वैल्यू पुट कर दी ने, और वो हमें पता है कि 10 न्यूटन ओवर टू, और साथ हमारे पास साइन का एंगल पुट करेंगे और साइन 15 आ जाएगा। ये सारी वैल्यूज पुट करेंगे हम, और ये सारी वैल्यूज पुट करके हमारे पास जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा 19.2 न्यूटन। तो इस तरह से हम ये numerical भी कर लेंगे। तो आज का आर्टिकल यहां तक के लिए था, ठीक है। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह चैप्टर नंबर थ्री के पहले आर्टिकल में। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।